शराब तो बड़ी बड़ी मशीनों और अलग अलग पदार्थों द्वारा बनाई जाती है, ये तो आप सबको पता ही होगा। मगर क्या आपको पता है मात्र एक से दो रुपए में बिकने वाली उसकी वो आम सी बोतल कैसे बनाई जाती है, जिसे लोग या तो तोड़ देते हैं या फेंक देते हैं। तो बिना किसी देर के वीडियो शुरू करते हैं, आपको दिखाते हैं दारू की बोतल कैसे तैयार करी जाती है और साथ ही आपको बताएंगे कि जो कांच आप कबाड़ी वालों को या कूड़े में फेंक देते हैं उसका क्या होता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हम आ गए कांच की फैक्ट्री में और जो आप मेरे चारों तरफ देख रहे हैं ये है रेत के पहाड़। एक एक करके सारे के सारे तसलों को रेत से भरा जाएगा और ये जाएंगे मशीन की ओर। यहाँ भैया रेत से भरा तसला लेके आ गए और मशीन में डाल दिया गया। इस मशीन का काम होता है रेत को छानने का। आप देख सकते हैं कितनी बारीक छन्नी लगी हुई है, सारी की सारी रेत जो है वो छनती जा रही है और इस कन्वेयर बेल्ट की मदद से ऊपर की ओर जाती जा रही है। दूसरी ओर जो है ये recycle करा हुआ कांच जो इकट्ठा करा जाता है कूड़ेदान और कबाड़ियों द्वारा, इस सारे के सारे कांच को छाना जाएगा और फिर ये सारा का सारा कांच जाएगा धुलने के लिए इस बड़ी सी मशीन में। इस मशीन का काम होता है सारे के सारे कांच को धोने का। आप देख सकते हैं बिल्कुल साफ कांच जो है वो एक और से बाहर आता जा रहा है। अब इस साफ कांच में भी बहुत सारी गंदगी होती है जिसे छाना जाता है, अलग करा जाता है और फिर जो बिल्कुल साफ कांच है वो जाता है पिसने के लिए। आप देख सकते हैं इस कन्वेयर बेल्ट की मदद से इस ऊपर की तरफ से कांच आता जा रहा है और इस बड़ी सी मशीन में पिसता जा रहा है और दूसरी ओर से आती जा रही है भाई रेत। रेत और कांच को मिलाया जाएगा और नया कांच का निर्माण करा जाएगा। इन भैया का काम होता है जितने भी कांच या रेता गिर जाता है उसको दोबारा से भट्टी में डालने का। जो ऊपर से रेत और कांच मिलता जा रहा था वो इसी मशीन में आता जा रहा है। ये बड़ी सी भट्टी है, इसका जो टेम्परेचर था वो सोलह हजार सेल्सियस का था। अब आप देख सकते हैं इस ओर से कांच और रेता आता जा रहा है और दूसरी ओर से कांच जो है वो निकल के नीचे गिरता जा रहा है। अब इसे आप देख सकते हैं जो ये नीचे कांच गिर रहा है, इस मशीन का काम होता है आकार देने का। वो आता जाएगा, उन्हें बोतलों का भिन्न भिन्न आकार दिया जाएगा और फिर उन्हें दोबारा से कन्वेयर बेल्ट पे डाल दिया जाएगा। यहाँ पे इतने गर्म आई थी कि मेरा दो मिनट भी खड़ा होना मुश्किल होता जा रहा था। बोतलें जैसे ही बन के तैयार हो जाएंगी इनको दोबारा से कन्वेयर बेल्ट पे डाल के दोबारा भट्टी में डाला जाएगा ताकि इनका आकार बिल्कुल सही रहे। आप देख सकते हैं यहाँ पे इतनी गर्म ये बोतलें थी कि एक भी बोतल अगर आपके हाथ से छू जाए तो आपका हाथ जल सकता है। आप यहाँ पे देखिए सारी की सारी बोतलें जो है वो आकार लेके बिल्कुल तैयार है। अब इन्हें ठंडा करा जाएगा ताकि इनकी पैकिंग आराम से हो सके। और यहाँ पे ठंडा करने के लिए बोतलों को डाल दिया गया, एक और से दूसरी ओर से जो है बोतलें ठंडी होकर बाहर आती जा रही है। अब इन्हें ले जाया जाएगा पैकिंग के लिए। उससे पहले सारी की सारी बोतलों को लाइन में लगाया जाएगा। इनका जो ऊपर का ढक्कन है, इनका जो ऊपर का मुंह है उसे नापने के लिए आप देख सकते हैं सारी की सारी बोतलों का मुंह नापा जा रहा है ताकि अगर कोई भी बोतल छोटी या बड़ी हो तो उसको दोबारा से recycle के लिए डाल दिया जाए। तो उसके बाद सारी की सारी बोतलों को ले जाया जाता है पैकिंग के लिए। पैकिंग के लिए इन भैया का काम होता है बोतलों को भरने का। जिस भी कंपनी की जो भी दारू की बोतल है उसको उसी के डिब्बे में भर के भेजा जाता है उनकी फैक्ट्रियों में भरने के लिए। तो भाई ये काम जो है ना बड़ा मुश्किल है। इसके बाद इनकी होती है जांच। तो यहाँ पे साइंटिस्ट द्वारा यहाँ पे इनकी जांच करी जाती है ताकि सारी की सारी बोतलें सेम आकार की हो, सेम शेप की हो और बिल्कुल सही तरीके से बनी हो, ताकि किसी के मुंह में भी कोई भी कांच का टुकड़ा ना आए। भिन्न भिन्न प्रकार की जांच होने के बाद इसको नापा जाता है, इसका वजन कितना है। उसके बाद इसमें कोई ना कोई लिक्विड डाल के दोबारा नापा जाता है ताकि हर बोतल बिल्कुल सेम वजन की हो। ऐसी करीब करीब तीन सौ और जांच के बाद सारी की सारी बोतलों को पैक कर दिया जाता है, फिर ये जाती है फैक्ट्री। इसी के साथ मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।